Hello friends, welcome to EduHub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, मैं आज आपको वीडियो एग्ज़ाम से रिलेटेड एक अपडेट शेयर करना चाहूँगा जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इस टाइम में ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा। आपको प्री एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो दोस्तों, अभी जो आप फाइट कर रहे हो वो है तीन हज़ार आठ सौ छियानवे पोस्ट के लिए आप फाइट कर रहे हो, ठीक है। इसके लिए अप्रोक्स चौदह लाख फॉर्म भरे गए हैं। कितने? अप्रोक्स चौदह लाख फॉर्म भरे गए हैं। तीन हज़ार आठ सौ छियानवे पोस्ट के लिए आप चौदह लाख स्टूडेंट फॉर्म भरे गए हैं। आप ये नंबर मत देखो दोस्तों, इसमें से आधे से ज़्यादा इस बार ये वीडियो का एग्ज़ाम नहीं देने वाले हैं। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि सर्दी का टाइम है और दूसरे सिटी के अंदर जाकर एग्ज़ाम देना पड़ेगा, तो बहुत सारे बच्चे जो हैं एग्ज़ाम नहीं देंगे, यानी कि अटेंडेंस जो है इसके अंदर आपकी बहुत ही कम रहने वाली है। पहली ये चीज़। दूसरी सबसे बड़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि इसमें एक हज़ार से लेकर पंद्रह सौ पोस्ट और इंक्रीज की जा रही है। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है वीडियो एग्जाम्स रिलेटेड। आपके अभी हज़ार से पंद्रह सौ पोस्ट और बढ़ने का आपको बहुत ही जल्द राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की वेबसाइट पर नोटिफिकेशन मिलने वाला है। जो मैं आपको कह रहा हूं ये श्योरली होगा, हज़ार से पंद्रह सौ पोस्ट बढ़ने वाली है दोस्तों। तो ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छी अपडेट है। इसको सोचते हुए कि अब जो है इसकी पोस्ट भी बढ़ रही है और वैसे ही आपको पता है कि वीडियो की जो वैकेंसी है बहुत अच्छी पोस्ट है और बहुत अच्छी प्रोफाइल है इसके अंदर, तो आपको अब लग जाना चाहिए। रिवीजन करो, एग्जाम को प्री एग्जाम क्लियर करना। पहला जो आपका प्री एग्जाम होगा, प्री एग्जाम क्लियर करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इजी है। इसके बारे में मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था। इस एग्जाम के अंदर जो भी क्वेश्चंस बनेंगे वो आपको बहुत ही प्राइमरी मतलब प्री लेवल के हिसाब से ही बहुत ही लेवल इसका कम रहने वाला है। इजी लेवल आप कह सकते हो, इजी लेवल का क्वेश्चन पेपर आपका बनने वाला है, ठीक है। सिलेबस थोड़ा बड़ा है, सिलेबस को देखकर आपको घबराना नहीं है। जो जो चीज़ें आपको आती है उन्हीं चीज़ों पर फोकस करो, रिवीजन करो, आपका जो ये प्री एग्जाम है वो हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं कि आपका सेफ स्कोर क्या रहेगा। तो मैंने आपको बताया था कि अगर आप सेफ स्कोर की बात करें तो 60 से लेकर 65 तक अगर आप नंबर लेके आ जाते हैं तो ये आपका सेफ स्कोर है और आपका ये प्री एग्जाम क्लियर हो जाएगा। इसके बाद आपको मेंस के लिए एंट्री मिल जाएगी। तो अपडेट ये है दोस्तों, तीन हज़ार आठ सौ छियानवे, इसमें से थाउजेंड से लेकर पंद्रह सौ, एक हज़ार से लेकर पंद्रह सौ सीट और बढ़ने वाली है।
और सेफ स्कोर आपका रहने वाला है 60 से 65, तो इसके अकॉर्डिंग ही तैयारी करें। जितना भी आपने अब तक पढ़ा है उसी को रिवीजन करें। बहुत ही कम अटेंडेंस इसके अंदर रहने वाली है। तो फ्रेंड्स तैयारी पे लग जाइए, फोकस करें एग्जाम के ऊपर, एग्जाम को क्लियर करना ही है। कोई भी अपडेट आएगा तो मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से अपडेट करूंगा। कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। Thank you, have a nice day, bye bye.